Good morning everyone. Kids, English में आज हम लोग सीखेंगे similars. What is similars? Similars क्या हैं? टू वर्ड्स जो बोलने में अलग अलग हैं लेकिन उनका मीनिंग एक ही है। ठीक है, टू वर्ड्स जो बोलने में अलग अलग हैं, जिनको बोलते हैं अलग अलग लेकिन उनका मीनिंग एक है। और वैसे वैसे बेटा जैसे हिंदी में आप लोग समान अर्थ करते हो ना, समान अर्थ मतलब एक जैसा उनका मीनिंग, समान अर्थ। ठीक है, तो उसमें जैसे पानी को आप पानी भी बोलते हैं हम लोग, जल भी बोलते हैं, तो एक ही चीज के दो नेम हुए ना, पानी और जल एक ही चीज है ना, है ना। तो ऐसे ही हवा एंड पवन, तो एक ही चीज है। ऐसे ही इंग्लिश में भी हम सिमिलर्स में आज आप सीखोगे कि टू वर्ड्स और उनका मीनिंग एक होगा। Let us start. जैसे H A double P Y, happy. Happy means खुश। बेटा हैप्पी को एक और नाम से भी जानते हैं, जैसे G L A D glad. Happy glad, दोनों का मीनिंग क्या है? एक है, दोनों का मीनिंग है खुश, है ना। तो वर्ड्स क्या है? अलग अलग है, हैप्पी एंड ग्लैड। तो बेटा ये आपके लिए नई चीज है कि ग्लैड को भी हैप्पी बोलते हैं, ग्लैड का मीनिंग भी खुश होता है, राइट। यही आज आपको सीखना है। नंबर टू में है L double O K look. Look means देखना, पता है ना सबको। और एक और बोलते हैं see, S W C, see means भी क्या होता है? देखना, लुक सी। ठीक है। थर्ड में है C H I L D child. Child means बच्चा। जब बेटा एक बच्चे के बारे में बात करते हैं तो चाइल्ड, अब एक से ज्यादा है, सब बच्चों के बारे में बात करेंगे तो चिल्ड्रन, है ना। चाइल्ड का प्लूरल होता है चिल्ड्रन, कभी भी चिल्ड्रंस नहीं होता है, है ना। तो बेटा चाइल्ड को और किस नाम से हम बोलते हैं? Kid, K I D kid, child kid, है ना बेटा। दोनों का मीनिंग एक ही है, चाइल्ड एंड किड, हम बच्चे को ही बोलते हैं। नेक्स्ट नंबर है M O T H E R mother. और आप अपने मदर को क्या बोलते हो? मम्मी, मॉम, है ना। और मदर को हम क्या बोलते हैं? मॉम भी बोलते हैं, एम ओ एम मॉम। और मम्मी जो होती है वो मदर भी होती है ना, और जो मदर है वो मॉम भी होती है। ठीक है, दोनों का मीनिंग एक ही है। ठीक है, नेक्स्ट नंबर है B I G big.
बिग मीन्स बड़ा, है ना? कोई चीज़ छोटी होती है, छोटे छोटे का अपोजिट क्या होता है? बड़ा। बड़ा को हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में? बिग। और बिग को एक और बोलते हैं huge, H U G E, huge. Big and huge दोनों का मीनिंग एक ही है, ठीक है? दोनों का मीनिंग क्या है? बड़ा। नेक्स्ट है number six, H O U S E, house. House means घर। और एक हाउस को और क्या बोलते हैं? Home. H O M E, home. House, home. Next है नंबर सेवन में S I C C K sick. Sick means बीमार। और बेटा सिक को और क्या बोलते हैं? Ill. I double L, ill. इसका मीनिंग भी क्या होता है? बीमार। सिक एंड इल दोनों का मीनिंग है बीमार। नेक्स्ट नंबर है C O L D, cold. और कोल्ड मीन्स ठंडा। और ठंडा को और क्या बोलते हैं? Chill. C H I double L, chill. ठीक है, कोल्ड एंड चिल ये दोनों का मीनिंग क्या है? ठंडा। नेक्स्ट नंबर है T I N Y, tiny. Tiny होता है बेटे छोटा, है ना? और इसको टाइनी को और क्या बोलते हैं? Small. S M A double L, small. Tiny and small दोनों का मीनिंग है छोटा। तो बेटा इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, बहुत सारे बच्चे इसमें S M E double L कर देते हैं तो उसका मीनिंग ही बदल जाएगा, वो हो जाएगा स्मेल। ठीक है, tiny, small. Shut, S H U T, shut. Shut means बंद, ठीक है। और शट को और क्या बोलते हैं? Close. C L O S E, close. Shut, close. तो बेटा ये आज आपके लिए नई चीज़ है, इसको थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा। पहले आपको वीडियो तो ज़रूर सुनना है, तभी आपका क्लियर होगा, और उसके बाद इसको इंग्लिश कॉपी में अच्छी अच्छी राइटिंग में मन लगा के राइट करना है। और राइट करने के बाद बेटा आप फाइव फाइव वर्ड्स लर्न कर सकते हो। राइट करने के बाद कैसे आप करोगे? जैसे पहले ओरली करेंगे, फिर उसके बाद स्पेलिंग लर्न करेंगे। जैसे हैप्पी ग्लैड, हैप्पी ग्लैड। एक वर्ड को आप टू या थ्री टाइम्स अगर लर्न करोगे तो बहुत अच्छे से हो जाएगा। Look see, look see, child kid, child kid, mother mom, mother mom, big huge, big huge. ठीक है बेटा, फाइव नंबर तक हो गया। फिर इसको एक बार फिर से करो, दो बार करो, उसके बाद नेक्स्ट नंबर सिक्स से स्टार्ट करेंगे। House home house home sick ill sick ill cold chill cold chill tiny small tiny small shut close shut close तो बेटा ऐसे अगर लर्न करोगे तो आपको दो या तीन बार में आ जाएगा। और उसके बाद फिर जैसे हैप्पी ग्लैड ग्लैड के स्पेलिंग आपको याद करने हैं, लेकिन इस साइड वाले भी आपको आने चाहिए, क्योंकि स्पेलिंग्स आपके पास जितने होंगे, है ना तो उतना बेटा आपका हर चीज़ क्लियर होती जाएगी। ठीक है? हैप्पी के लगभग आप बहुत बार करते हो, लेकिन ग्लैड जो है, ये नया वर्ड है, इसको लर्न करना होगा। G L A D glad. ऐसे करके आपको सारे वर्ड्स कंप्लीट कर लेने हैं। और तो बेटा इसमें कुछ मुश्किल तो अब नहीं है, मैंने सारा समझा दिया है, लेकिन फिर भी बेटा मेहनत आपको करनी पड़ेगी, लर्न तो आपको ही करना है। तो इंग्लिश में आज आपके लिए इतना ही।